तीस श्रमिक बीस दिनों में एक काम को खत्म कर सकते हैं। कितने दिनों बाद दस श्रमिकों को नौकरी छोड़ देनी चाहिए ताकि काम पच्चीस दिनों में पूरा हो जाए? ऐसे क्वेश्चंस में आपको ये देखना है कितने श्रमिक कितने दिनों में काम कर रहे हैं, तो उन दोनों की आप मल्टीप्लाई करें। यह है छह सौ। जो ये इनकी मल्टीप्लीकेशन है, ये जो छह सौ आए, ये मान के चलना है कि आपको टोटल काम करना है, आपको छह सौ काम करने हैं, ये आपको समझ में आता है। उसने कहा कितने दिनों बाद दस श्रमिकों को नौकरी छोड़ देनी चाहिए। दस श्रमिक अगर नौकरी छोड़ेंगे तीस में से, इसका मतलब हमारे पास बीस श्रमिक बचेंगे ताकि काम पच्चीस दिनों में पूरा हो जाए। ये बीस श्रमिक तो पूरे पच्चीस दिन काम करेंगे ही करेंगे, तो इसका मतलब इनकी मल्टीप्लाई अगर हम करेंगे तो ये निकल के आएगा कि इन बीस श्रमिक ने पच्चीस दिन में कितना काम किया है, पांच सौ। आपको काम करने थे छह सौ, काम हो गए पांच सौ, इसका मतलब अभी सौ काम और बचे हैं जो उन लोगों ने किए होंगे जिन्होंने काम छोड़ा है, और वो कितने लोग हैं, दस। दस श्रमिकों ने नौकरी छोड़ दी, लेकिन उन्होंने ये सौ काम करके नौकरी छोड़ी है, क्योंकि इनके छोड़ने के बाद जो बीस श्रमिक बचे हैं इन्होंने पूरे पच्चीस दिनों तक काम किया, स्टार्टिंग से लगे हुए लास्ट तक पच्चीस दिनों तक काम करके ये सिर्फ पांच सौ काम निपटा पाए हैं। काम निपटाने थे छह सौ, इसका मतलब हमारे पास सौ काम बचे, और ये सौ काम वो होंगे जो ये दस श्रमिक जाने से पहले करके गए होंगे। अगर सौ काम दस श्रमिक करेंगे, दस ढाई सौ, इसका मतलब वो दस दिन तक काम किया उन्होंने, तब वो गए। हमसे ये पूछा था कि ये दस श्रमिकों को नौकरी कितने दिनों बाद छोड़नी है, ये अपने सौ काम करके नौकरी छोड़ेंगे, इसका मतलब ये दस दिन तक काम किया उसके बाद नौकरी छोड़ी है। फिर से समझ लीजिए कि इसमें आपको क्या करना है कि पहले टोटल काम निकालना है, आपको कितना करना है, जो कि यहां पहले जितने वर्कर हैं और जितने दिनों तक उनको काम करना था उन दोनों की मल्टीप्लाई करके आता है। फिर उसके बाद आपको ये देखना है कि टोटल काम आखिर में कितने दिनों तक खत्म हो जाएगा। उन्होंने कहा पच्चीस दिनों में खत्म करना है, पच्चीस दिनों में खत्म करना है, तो पच्चीस इंटू जो श्रमिक शुरू से आखिर तक आपके पास रहने ही रहने हैं उससे इसकी मल्टीप्लाई करना है। कैसे पता चलेगा? उसने कहा कितने दिनों बाद दस श्रमिकों को नौकरी छोड़ देनी चाहिए, तो कितने दिनों बाद दस श्रमिक, दस श्रमिकों को नौकरी छोड़नी है, तो इसका मतलब बीस श्रमिक ऐसे होंगे जो लास्ट तक काम करेंगे स्टार्टिंग से, तो इसलिए इसकी मल्टीप्लाई इससे होगी।
यहां से निकल के आएगा कि ये जो शुरू से आखिर तक काम करेंगे वो टोटल कितना काम निपटा पाएंगे, तो ये 500 निपटा पाएंगे, जबकि टोटल करना था 600 काम। तो जो बचा हुआ 100 काम होता है ये उनको निपटाना होता है जिन श्रमिकों ने नौकरी छोड़ी है। तो 10 श्रमिकों ने काम छोड़ा है तो 10 से इसे भाग करेंगे तो इससे पता चलेगा कि उन्होंने 10 दिन तक काम किया था, 10 दिन के बाद उन्होंने काम छोड़ दिया था, तो इसलिए उन्हें 10 दिन बाद काम छोड़ना होगा।